हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। तो हमारा भोपाल डिवीज़न चल रहा था, आप लोगों को याद हो थोड़ा बहुत। तो अब हम ये भोपाल डिवीज़न था, अब हम Chambal Division की बात करेंगे। देखिए ये ऊपर बन रहा है ना मरून कलर का, ठीक है। तो मैप को एक बार अच्छे से देख लीजिए, आगे चलते हैं। तो Chambal Division में तीन जिले हैं, कौन कौन से? Bhind, Morena और Sheopur. ये मैप है इसका, यहाँ पर मैप देख सकते हैं आप, ठीक है। अब ये कुछ दो चार फैक्ट्स लिखे हुए हैं, इनको देख लेते हैं। सबसे पहली बात तो अगर ज्योग्राफिकली बात करें, it is a part of central India plateau, यानी कि मध्य भारत के पठार का यह हिस्सा है। In terms of area it is the smallest division of madhya pradesh, ठीक है, देख लेना इसको। अब ये दो फैक्ट है ना, ये इंटररिलेटेड है। इसमें ये ग्रीन वाला देखिए, area with very less rainfall since it has less proximity to sea. अब अगर मैं एक आम आदमी की भाषा में बोलूँ, समझाऊँ आपको, तो साउथ वेस्ट मानसून के बारे में आपने सुना होगा कि इंडिया में जो बारिश होती है साउथ वेस्ट मानसून के थ्रू होती है। तो जैसे कि मान के चलिए ये हमारा भारत है, यहाँ से सी से कुछ विंड्स जा रही हैं लैंड की तरफ, ठीक है, तो उनमें मॉइस्चर है। मॉइस्चर जैसे जैसे वो आगे बढ़ती जाएंगी तो कुछ प्रोसेसेस के थ्रू वहाँ पर रेनफॉल होगी। तो madhya pradesh में भी उसी प्रोसेस के थ्रू होगी रेनफॉल, और जैसे जैसे वो आगे बढ़ती जाएंगी तो उनका मॉइस्चर कम होता जाएगा। तो आप लोगों को पता हो कि ये थोड़ा ऊपर की तरफ आता है, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में आता है madhya pradesh के, तो यहाँ तक विंड्स पहुँचती हैं तो मॉइस्चर कम हो जाता है, इसलिए कम बारिश होती है। इसलिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि ये रेन, यहाँ पर ये एरिया सी से दूर दूर है, मतलब कि समुद्र से काफ़ी दूर है, इसलिए लेस रेनफॉल होती है। और इसीलिए यहाँ पर थॉर्नी फॉरेस्ट यानी कि कटीले वन होते हैं, मतलब ऐसे वन होते हैं, ऐसे फॉरेस्ट होते हैं जिनको बारिश की कम ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो देख लेना ये geography में और अच्छे से इसको पढ़ लेना। अब Bhind से शुरुआत करते हैं हम। तो यहाँ पर सबसे पहली बात हिस्टोरिकल दो फोर्ट्स हैं, Ater fort and Gohad fort, ठीक है। तो ये दो किले यहाँ पर नाम याद रखना है। geography की बात करें तो Bhind district touches Uttar Pradesh in the north, map में देख लीजिए इसको अच्छे से। ऐसा माना जाता है कि Bhind की जो लोकेशन है ना, विंड एनर्जी के प्रोडक्शन के लिए बहुत अच्छी है, फेवरेबल है, ठीक है। यहाँ पर दो प्रमुख नदियां हैं, कौन कौन सी? सिंध और चंबल। तो चंबल का तो आप लोगों को पता है, सिंध नदी भी है, ठीक है। Famous pilgrimage site Rawatpura Sarkar is situated here, ये भी देख लेना। अब एक हिस्टोरिकल रीजन हुआ करता था गिर्द, तो उसमें कुछ madhya pradesh, प्रेजेंट डे madhya pradesh की कुछ डिस्ट्रिक्ट्स आया करती थी, Bhind, ग्वालियर, Morena, Sheopur और शिवपुरी, ठीक है, देख लेना, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे। अब gohad की बात करते हैं, तो gohad के दो फैक्ट्स हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला फैक्ट तो, पहले फैक्ट पे आप स्टार मार्क कर लीजिए। क्या कह रहा है fact? It is the place with lowest rainfall in madhya pradesh. सबसे कम वर्षा वाला जिला, जिला तो है ही, सबसे कम वर्षा वाला स्थान है gohad, जो कि आता है Bhind जिले में, ठीक है। और एक किस्म होती है चावल की, काली मूछ, यहाँ पर सर्वाधिक इसकी खेती होती है, मतलब सर्वाधिक मात्रा में मिलता है काली मूछ चावल यहाँ पर, ठीक है।
Malanpur, it is the industrial area of Bhind district, इस पर भी आप स्टार मार्क कर लीजिए। ये इंडस्ट्रियल एरिया जितने भी हैं ना पूछे जाते हैं MPPSC में, अभी लास्ट अटेम्प्ट में आपको याद होगा, आगे हम देखेंगे वो वाला भी, ठीक है। दूसरा फैक्ट क्या है, India with the help of Israel is opening its first private arms manufacturing factory, ठीक है। कुछ ऐसे कारतूस वगैरह बनाने की फैक्ट्री यहाँ पर ओपन की जा रही है, प्राइवेट है ना, किसकी मदद से, इसराइल की मदद से, कहाँ पर, malanpur में। malanpur कहाँ पर है, Bhind में है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट याद रखना है। अब सेंसस यानी कि जनगणना की बात करें 2011 के हिसाब से, तो Bhind has the lowest sex ratio, न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है ये, ठीक है। कितना, 838 फीमेल्स पर 1000 males. Bhind district has the least scheduled tribe population in madhya pradesh and area wise Raun tehsil, sorry population wise Raun tehsil is the smallest tehsil of madhya pradesh. तीनों फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लीजिए तीनों फैक्ट पे। अब ये पर्टिकुलर एक ये स्लाइड आप जो देख रहे हैं ना, इसमें से कोई भी फैक्ट ऐसा नहीं है जो एग्जाम में ना पूछा जा सके, ठीक है। पूरा, पूरी स्लाइड इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं morena जिले की, ठीक है। तो morena में हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस काफ़ी मिलेगा हमको। सबसे पहली बात तो morena का नाम morena मोर की वजह से पड़ा, morena या Morena है ना, पीकॉक की वजह से। यहाँ पर कुछ केव पेंटिंग्स हैं, जैसी हमने भीमबेटका में देखी थी, कुछ वैसी ही उसी प्रकार की पहाड़, पहाड़गढ़ विलेज है यहाँ पर, वहाँ पर कुछ पेंटिंग्स हैं, उन्हें लिखी छाज पेंटिंग्स भी कहा जाता है, लिखी छाज गुफाएं भी कहा जाता है, ठीक है। प्रीहिस्टोरिक पेंटिंग्स है, केव कॉम्प्लेक्स है। नूराबाद एक जगह है, यहाँ पर गोना बेगम का मकबरा मिलता है। तो गोना बेगम का मकबरा कहाँ पर है madhya pradesh में, morena जिले में। अब एक हिस्टोरिकल प्लेस है सिहोनिया, एक सास बहू इंस्क्रिप्शन है, ठीक है, कहाँ पर है वो, ग्वालियर में। ग्वालियर में उसके बारे में देखेंगे। उसके अकॉर्डिंग सिहोनिया या फिर सोहोनिया कछवाहा डायनेस्टी की कैपिटल हुआ करता था, जो कि प्रेजेंट डे morena जिले में है। यहीं पर कछवाहा किंग कीर्तिराज ने एक शिव मंदिर बनवाया, उसका नाम है कांकण मठ। तो सीधा क्वेश्चन आए, कांकण मठ कहाँ पर है madhya pradesh में, तो कहाँ, morena में। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर कुछ बतेश्वर टेम्पल्स भी हैं, इनका, इनकी इमेज आप गूगल करके देख लीजिएगा, वो गुर्जर प्रतिहाराज ने बनवाए थे। फेमस सबलगढ़ का किला भी यहीं पर है। ये क्वेश्चन आ चुका है कि सबलगढ़ का किला madhya pradesh में कहाँ पर है, तो morena में। ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत का पहला शहीद मंदिर किसकी याद में बनवाया गया, राम प्रसाद बिस्मिल जी। काफी लोगों ने इनका नाम सुना होगा। morena जिले में स्थित है। राम प्रसाद बिस्मिल जी बारवई कोई गांव है, वहां पर रह चुके हैं, मतलब इनका जन्म तो नहीं हुआ था यहाँ पर, लेकिन काफी समय बिताया बचपन में इनने, ठीक है। तो उनकी याद में भारत का पहला शहीद मंदिर बनाया गया है morena जिले में। अब राम प्रसाद बिस्मिल जी से संबंधित कुछ फैक्ट्स देख लीजिए। सबसे पहली बात तो आर्य समाज से जुड़े हुए थे, ठीक है। और आर्य समाज से ही संबंधित एक पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश, उससे हाईली इंस्पायर्ड थे। तो आप मुझे गूगल करके या मतलब बुक में देख के जहाँ पर भी कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, किस वर्ष हुई थी और सत्यार्थ प्रकाश बुक किसने लिखी थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है तीनों फैक्ट, ठीक है। तो ये तीनों फैक्ट आप देखिए और मुझे बताइए ताकि दूसरे लोग भी जान सकें इसके बारे में। He was the member of H R A, H R A यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। 1924 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके बाद इसका नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन हुआ। He was the mastermind behind Kakori conspiracy which took place on ninth August 1925। अब ये डेट सहित याद रखना है, हालांकि ये हमारे एमपी से संबंधित इतना फैक्ट नहीं है, ये history, history का पार्ट है, लेकिन इसको याद रखना है, ठीक है। आपने अगर एक इनके सहयोगी का नाम सुना हो, सब लोगों ने सुना होगा, अशफाक उल्लाह खान जी इनके सहयोगी थे, ठीक है। और राम प्रसाद बिस्मिल जी एक बहुत फेमस कुछ लाइंस थी, उसको गुनगुनाया करते थे, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू ए कातिल में है। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये इन्हीं ने लिखी थी, लेकिन ये अस-, बिस्मिल अजीमाबादी ने लिखी थी, ठीक है। ये इनको काफ़ी पसंद थी ये लाइनें, इसलिए गुनगुनाया करते थे। अब आगे बढ़ते हैं, geography की बात करते हैं इस पर्टिकुलर एरिया में। तो it is situated on the banks of river Chambal, Chambal नदी के तट पर स्थित है। It is highly suffering from the problems of ravines, beehad, series of deep gullies are developed, ठीक है। तो आप जैसे कि ग्वालियर से अगर दिल्ली की तरफ ट्रैवल करेंगे ना, तो ये यहाँ पर ऐसा कुछ दृश्य आपको देखने को मिलेगा। कुछ ऐसी टीले जैसे बने हुए हैं, पहाड़ जैसे छोटे-छोटे बने हुए हैं और बिल्कुल पेड़ पौधे कुछ भी नहीं है। तो ये beehad एरिया कहलाता है, चंबल नदी के कारण है ऐसी स्थिति, ठीक है। Morena touch both Rajasthan and UP state से पहले ही बता चुका हूँ, रिपीट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, स्टार मार्क कर लीजिए। यहाँ पर एक चंबल सेंचुरी नाम से है, nationalchamalsanctuary या राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य। यहाँ पे गैंजेटिक डॉल्फिन मिलती है पहली बात तो, ठीक है। क्रिटिकली एंडेंजर्ड gharial, red crown roofed turtle and endangered Ganges river dolphin are protected here, इनका संरक्षण किया जा रहा है। अब ये तीनों की इमेजेस आप नेट पर देख लीजिए। It is located on the banks of Chambal, ठीक है। चंबल जिला है तो यहाँ पर चंबल रिवर है, कोई बात ही नहीं है। और ये सिर्फ madhya pradesh में नहीं है, ट्राई पॉइंट पर है, madhya pradesh, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के, ठीक है। तो ये देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए। कुछ एक दूसरे फैक्ट्स देख लेते हैं इस जिले से संबंधित। In the memory of Nagaji Baba, a mela for 1 month is held every year. अब देखो इसको याद करना बहुत आसान है, मान के चलिए मोर, मोर और नाग, ठीक है, नाग यानी कि स्नेक या सांप, तो नाग बोल देते हैं। मोर और नाग एक दूसरे के जानी दुश्मन, इन दोनों की लड़ाई होती है, ठीक है। तो नागाजी का मेला कहाँ पर है? Morena में। याद करने का तरीका है, इसका कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन याद जैसे करें लॉजिक बन जाता है, ठीक है। According to census 2011, Morena stand second in terms of least sex ratio, ठीक है, in madhya pradesh. It has lowest child sex ratio. अब ये जैसे सेकंड वाला आप सोच रहे होगे कि सेकंड की क्या जरूरत है, तो कुछ ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि आपको अरेंज करना है हाईएस्ट से लोएस्ट में, तो वहाँ काम में आएगा। या MPPSC मेंस में 3 मार्कर में पूछ लिया कि भैया 3 डिस्ट्रिक्ट्स के नाम लिखो, तो वहाँ पर काम में आ जाएगा, ठीक है। Morena is very famous for its gajak. Gajak के लिए बहुत प्रसिद्ध है, कुछ लोगों ने आप में से खाई भी होगी, काफ़ी अच्छी लगती है, तिल्ली की बनी होती है। Famous athlete Paan Singh Tomar is associated with Morena. Paan Singh Tomar movie शायद कुछ लोगों ने देखी हो, उसके एक्टर थे इरफान खान जी, जिनका हाल ही में देहांत हुआ है। काफ़ी अच्छी मूवी है, देखना जिसने ना देखी हो। अब एक ये जो फैक्ट देख रहे हैं ना आपकी लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे, ये कहने को तो पुराना फैक्ट हो गया है क्योंकि ये नेशनल हाईवेज की जो ओल्ड नंबरिंग थी वो चेंज होकर कुछ नई नंबरिंग्स हो गई हैं, तो ये फैक्ट ओल्ड नंबरिंग के अकॉर्डिंग है। लेकिन नंबरिंग चेंज होने के बाद भी MPPSC ने एक बार ओल्ड नंबरिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछा था, तो इसलिए मैंने इंक्लूड कर लिया है, देख लीजिए एक बार। जब न्यू नंबरिंग्स के बारे में अच्छी डिटेल हमें मिलेगी ना तो उस पर एक देख लेंगे, कुछ ज़रूरत पड़ेगी तो वीडियोज़ वगैरह बना लेंगे। तो longest national highway N H three of madhya pradesh passes through it, ठीक है। It is the district with highest production of mustard in state, ठीक है, ये देख लेना। अब एक ये बॉक्स में लिखा है highest honey producing district of madhya pradesh, शहद, ठीक है। Oil and animal feed plant, या, यानी कि ऑयल एवं पशु आहार संयंत्र यहीं पर है। अब ये फैक्ट बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट अटेम्प्ट जो था हमारा MPPSC का, उसमें पूछा गया था कि banmore किस जिले का इंडस्ट्रियल एरिया यानी कि औद्योगिक, औद्योगिक केंद्र है। तो banmore किसका औद्योगिक केंद्र है? Morena जिले का, याद रखना है। एक बार मैंने कुछ दूसरे एक ऑनलाइन वेबसाइट, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के लिए कुछ वीडियोस बनाए थे, वहाँ पर मैंने ये फैक्ट इंक्लूड किया था। अब हम बात करते हैं sheopur जिले की। history का फैक्ट देखिए, 1301 में अलाउद्दीन खिलजी, खिलजी डायनेस्टी के अलाउद्दीन खिलजी ने sheopur के किले पर को कैप्चर कर लिया था, sheopur का किला और रणथंभौर का किला। तो रणथंभौर तो राजस्थान में आ जाता है। 1998 में sheopur को एक पृथक जिला बनाया गया Morena से अलग करके। ये भी चंबल नदी के तट पर है। यहाँ पर लिखा है कि Chambal river marks the boundary between madhya pradesh and Rajasthan. तो अब ऐसा नहीं कि सिर्फ sheopur में ही ये मार्क करती है, ये पूरा sheopur Bhind Morena जो है ना, या पूरे में ये madhya pradesh की बाउंड्री पर है। तो ऐसा क्वेश्चन कभी आ जाए कि कौन सी रिवर बाउंड्री पर है या बाउंड्री बनाती है राजस्थान और madhya pradesh के बीच में, तो आंसर होगा Chambal river. Sheopur district touches the state of Rajasthan, ठीक है, पता ही है हमें। It is the most malnourished district of state, सर्वाधिक कुपोषित जिला है ये madhya pradesh का, ठीक है, इसको याद रखना है।
The Sheopur district is very famous for its wood carving. ठीक है, वुड कार्विंग क्या होता है ये आप लोग देख लेना, अच्छा फैक्ट है ये वाला। अब यहाँ पर कुछ एक नेशनल पार्क की बात करते हैं। सबसे पहली बात तो कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि ये तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, लेकिन पहले कूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हुआ करती थी, उसे 2018 में नेशनल पार्क का दर्जा मिल गया है। तो ये फैक्ट हमें याद रखना है और काफ़ी न्यूज़ में है अभी कुछ समय से, तो इस पर क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। It, it is situated on the banks of Kuno river in the Katiyar Gir dry deciduous forest, देख लेना ये। 2018 में नेशनल पार्क का दर्जा मिला। यहाँ पर ये दो नाम अब देखना है। यहाँ पर बात की जा रही है कि गिर फॉरेस्ट के अलावा madhya pradesh में kunonationalpark में एशियाटिक लॉयंस, ठीक है, एशियाटिक लॉयंस को संरक्षण दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी रिसेंटली जजमेंट भी दिया है 2020 में ही, तो उससे आप देख लेना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है हमारे लिए kunonationalpark. और एक और बात की जा रही है कि चीता, अफ्रीकन चीता को भी यहाँ पर संरक्षित किया जाए, नामीबिया से लाने की बात कर रहे हैं। तो दो बात हो गई, एशियाटिक लॉयंस और अफ्रीकन चीता किस नेशनल पार्क में संरक्षित करने की बात चल रही है, kunonationalpark. इसे 2018 में नेशनल पार्क का दर्जा मिला है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात। अब मैंने सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू की बात करी थी, तो कुछ फैक्ट्स देख लीजिए। Lies in the north western part of madhya pradesh, सही बात है। मेनली विंध्यन रॉक्स से बना हुआ है ये। चंबल रिवर यहाँ की मेजर रिवर है, और कुछ अन्य रिवर कौन कौन सी, काली सिंध और पार्वती। दो प्रकार की मिट्टी यानी कि सॉइल्स पाई जाती हैं, एलुवियल एंड लेटराइट, इनके बारे में अभी देखेंगे हम नेक्स्ट स्लाइड में। It has a continental type of climate. अब ये कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ क्लाइमेट क्या होता है कि मतलब जो समर्स होते हैं ना, उसमें गर्मी होती है, तो यहाँ समर्स में बहुत ज़्यादा गर्मी, मतलब गर्मियों में अत्यधिक गर्मी और ठंडों में अत्यधिक ठंड पड़ती है, और बारिश बहुत कम होती है, लिमिटेड रेनफॉल होती है। तो इसको हम कहते हैं continental type of climate. It has a mixed topography that is lowland and upland with deep ravines. ठीक है, ऐसी सब, सब तरीके की भूमि है, ऊंची नीची समतल और beehad है यहाँ पर, ये तो हमको पता ही है। ठीक है, अब बात करते हैं एलुवियल सॉइल, यानी कि हिंदी में बोलते हैं जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ यानी कि जल द्वारा लाई गई। तो यहाँ पर इंग्लिश में लिखा भी हुआ है, these are carried away thousands of kilometres by running streams of water. कुछ ऐसे अवसाद या सेडिमेंट्स होते हैं, उन्हें नदी लेकर आती हैं और जहाँ पर नदी की स्पीड कम हो जाती है वहाँ पर ये डिपॉजिट हो जाती हैं, इसलिए इन्हें डिपोजिशनल सॉइल्स भी कहा जाता है। They are generally rich in potash but poor in phosphorus. तो इनमें फर्टिलाइजर्स की ज़रूरत पड़ती है हमें जब फार्मिंग करते हैं। तो फर्टिलाइजर यानी कि मान लीजिए एनपीके, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम। तो यहाँ पर क्या लिखा है, रिच इन पोटाश, पोटाश तो है लेकिन कि सॉरी पोटाश तो है लेकिन फॉस्फोरस कमी है, तो फॉस्फोरस हम ये एनपीके के थ्रू इसमें डाल देते हैं।
It is very suitable for the cultivation of wheat and mustard. ये तो देख चुके हैं हम, मस्टर्ड होता है इस एरिया में, वीट तो होता ही है generally. Laterite soil, it is formed as a result of leaching process. निक्षालन की एक क्रिया होती है, इसका लीचिंग प्रोसेस का मतलब क्या होता है, जैसे कि कुछ एरियाज हैं जहाँ रेनफॉल या इरिगेशन की वजह से मिट्टी के जो सॉइल के जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना, वो वॉश आउट हो जाते हैं। वॉश आउट हो जाते हैं तो उनमें ये देखिए दूसरी लाइन में लिखा भी हुआ है कि इसमें क्या क्या कम रहता है, नाइट्रोजन की कमी है, फॉस्फेट, कैल्शियम, लेकिन आयरन ऑक्साइड काफ़ी रहता है इसमें। तो आयरन ऑक्साइड ज़्यादा होता है ना इसमें, तो इसलिए इसका कलर कैसा होता है, डार्क ब्राउन टाइप का कलर होता है, आप नेट पे देख लेना, लेकिन बाकी चीज़ों की इसमें कमी होती है। तो जनरली ये कल्टीवेशन के लिए यूजफुल सुटेबल रहती तो नहीं है, लेकिन कुछ ट्रीटमेंट्स के थ्रू इसको हम सुटेबल बना लेते हैं कल्टीवेशन के लिए, ठीक है। अब ये हमने जितने भी फैक्ट्स देखे हैं इनसे संबंधित कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, तो हमारी जानकारी और मजबूत हो जाएगी। Chambal river does not pass through dash district, तो Bhind में है चंबल, Morena में भी है, Sheopur में भी है, गुना में नहीं है, ठीक है। तो answer is D, Guna. According to census 2011 which of the following district has the lowest sex ratio. अभी हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है कि लोवेस्ट सेक्स रेशियो कहाँ पर है, तो answer is A, Bhind. Which of the following district is highly affected by the problem of Chambal ravines. अब जैसे कि अभी तो आपने पढ़ा है तो याद होगा, लेकिन मैं एक तरीका बताता हूँ आपको। हाईली को हमने बोल दिया मैक्सिमम, ठीक है, तो एम से मैक्सिमम और एम से Morena, तो answer is B, Morena. Government of madhya pradesh is establishing its first private arms manufacturing factory with the help of which nation. ठीक है, अभी तो मैंने बता दिया था कि यार इसराइल था, लेकिन हो सकता है फ्यूचर में कंफ्यूजन हो, तो एक बार अच्छे से दिमाग में बैठा लेना कि इसराइल की मदद से कर रहे हैं हम। तो आंसर इज डी, इसराइल। अब क्या है भैया, देखो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन वैसे ऐसा क्वेश्चन आया नहीं है अभी तक, लेकिन ये मैंने बनाने की कोशिश की है। जनरली ऐसा पूछ लेते थे कि gohad, या फिर मतलब ऐसा पूछते थे कि सबसे कम रेनफॉल या वर्षा वाला स्थान कौन सा है, तो आंसर हो जाता था gohad. लेकिन अब मैंने कुछ डिफरेंट बनाने की कोशिश की है। Gohad which is known to be the place with lowest rainfall in Madhya Pradesh lies in which geographical area. तो ऑप्शन देखिए, Malwa plateau, Baghelkhand plateau, Satpura Maikal range और सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू। तो answer is D, central India plateau. अब ये क्या है, जैसे कि ऐसा क्वेश्चन ना भी आए लेकिन ये मेंस में या कहीं और हमें इसकी जरूरत पड़ सकती है इस पर्टिकुलर एरिया की, ठीक है। तो आंसर इज डी। फिर which site of madhya pradesh has been selected as the second home to Asiatic lions after Gir. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया है, तो आंसर हो गया ए, kunonationalpark. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, क्वेश्चन पे स्टार मार्क कर लीजिए। Critically endangered gharial and endangered Ganges river dolphin are protected dash sanctuary. चारों सेंचुरीज के नाम हैं ये, तो अभी हमने पढ़ा है इसलिए ईजी है, तो हमारे लिए answer is C, nationalchamalsanctuary. अब यहाँ पर अगर हम ये पढ़ रहे हैं तो हमें ईजी लगेगा ही, लेकिन जब इकट्ठे क्वेश्चंस आते हैं ना तब डाउट होता है थोड़ा सा, इसलिए इनको अच्छे से पढ़ना है।
अभी ये क्वेश्चन मैंने बनाया है, देखिए ऐसा क्वेश्चन कभी नहीं आया, लेकिन फिर भी कोई बुराई नहीं है पढ़ने में। Consider the following statements. Statement 1, India first Shaheed Mandir is constructed here. Statement 2, Nagaji Mela is held here every year. Statement 3, this district stands first in the production of mustard in madhya pradesh. तो क्वेश्चन ये पूछा है कि किस जिले के बारे में बात की जा रही है। तो अब ये तीन फैक्ट ना भी पता हो, मुझे मान के चलिए ये पता है कि नागाजी मेला कहाँ पर है, तो मैं आंसर मार्क कर सकता हूँ बी Morena. लेकिन ये फैक्ट देख लीजिए, शहीद मंदिर Morena में ही है, नागाजी मेला भी यहीं पर है और सबसे ज़्यादा मस्टर्ड प्रोडक्शन भी यहीं पर होता है। अब ये देखिए, which of the following is not correctly matched. एक तरफ इंडस्ट्रियल सेंटर यानी कि औद्योगिक क्षेत्र हैं और एक तरफ क्या है, जिले हैं। तो banmore किसका इंडस्ट्रियल क्षेत्र है? देखिए banmore का मैंने यहाँ पर बताया क्या है, Morena सही है। malanpur Bhind ये भी सही है। मंडीदीप रायसेन ये भी सही है। पीथमपुर इंदौर ये गलत है, पीथमपुर धार का औद्योगिक क्षेत्र है। अब जैसे मैंने कैसे याद किया था एक बार बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर बी फॉर banmore लिख दिया मैंने, बी ए banmore, यहाँ पे लिख दिया मैंने एम ए मतलब malanpur, इसके सामने मैंने लिख दिया बी एच यानी कि Bhind, और इसके सामने लिख दिया मैंने एम ओ यानी कि Morena, और ऐसे एरोज बना लिए। तो banmore हो गया Morena का और malanpur हो गया Bhind का। ऐसे मैंने याद किया था इसको, आप भी कर सकते हैं इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Chambal river is a tributary of dash river. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि चंबल रिवर के बारे में इतना डिटेल में नहीं पढ़ा है, इसलिए नहीं पढ़ा है क्योंकि इंदौर जिले में हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आंसर देख लीजिए, Chambal river is a tributary of Yamuna river. ठीक है। Which soil is formed as a result of leaching process. निक्षालन की क्रिया से कौन सी मिट्टी बनती है, अभी थोड़ी देर पहले बताया है। ऐसे याद रख सकते हैं, L for, L for leaching और एल फॉर लेटेराइट। तो answer is C laterite. Consider some statements about central India plateau, यानी कि मध्य भारत के पठार से संबंधित कुछ कथनों पर विचार कीजिए। स्टेटमेंट 1 क्या कहता है, it has a continental type of climate, बिल्कुल सही बात है। Chambal river is the main river of this plateau, ये भी सही है। अब क्वेश्चन क्या पूछा है, which of the following is are correct. ठीक है, इनकरेक्ट पूछा होता तो हम कुछ और करते। दोनों स्टेटमेंट सही है, तो answer is C, both 1 and 2। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सिर्फ चंबल रिवर यहाँ की मेजर रिवर है, ऐसा नहीं है, दूसरी रिवर्स भी हैं, लेकिन एक जनरलाइजेशन अगर बात करें, हम जनरल बात करें तो उसके थ्रू ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं। तो लेसन देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों को लेसन ठीक लग रहा है तो मुझे प्लीज़ बताइए, और जो क्वेश्चंस मैं आप लोगों से करने के लिए बोलता हूँ अगर आप उसको करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा मिलेगा आप लोगों को, आपको ये फ्यूचर में समझ में आएंगी ये चीज़ें। ठीक है, और अगर लेसन समझ में नहीं भी आ रहा है तो प्लीज़ कुछ तो बताइए मुझे। Thank you.